जय श्री श्याम दोस्तों, मैं Pinky Kumawat स्वागत करती हूँ आपका मेरे किचन में। आज हम बनाएंगे cheesy pav की recipe. ये खाने में इतनी टेस्टी होगी कि मेरी गारंटी आप इसे बार-बार बना के ज़रूर खाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। cheesy pav banane के लिए सबसे पहले हम मोटे तले की कढ़ाई ले लेंगे। अब इस कढ़ाई में नमक डालकर इसे ढक कर 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर गरम कर लेंगे। जब तक हमारी कढ़ाई गरम हो रही है हम स्टफिंग तैयार कर लेंगे। स्टफिंग बनाने के लिए एक बाउल में एक चौथाई कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ प्याज, एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ टमाटर, एक चौथाई कप Sweet corn ले लेंगे। यहाँ पर मैंने फ्रोज़न कॉर्न का यूज़ किया है, आप इसमें आपकी पसंद की सब्जियों को डाल सकते हैं। इसके बाद इसमें आधा कप कटा हुआ पनीर, इसके बाद इसमें एक बड़ा चम्मच Oregano, डेढ़ छोटा चम्मच Chilli flakes, एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। काली मिर्च को डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दें। फिर इसमें डेढ़ बड़ा चम्मच Mayonnaise और लास्ट में एक बड़ा चम्मच Tomato ketchup डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो ये हमारी स्टफिंग बनकर तैयार है। अब हम अपनी प्लेट को तैयार कर लेंगे। इसके लिए मैंने ये स्टील की प्लेट ली है और अब हम इसे एल्यूमिनियम रोप से कवर कर देंगे। आप चाहें तो इसकी जगह एल्यूमिनियम ट्रे का यूज़ भी कर सकते हैं। ठीक ऐसे ही पूरी प्लेट को अच्छे से कवर कर देंगे। अब हम इसके ऊपर बटर लगा देंगे। आप चाहें तो इसे तेल से भी ग्रीस कर सकते हैं। तो ये हमारी प्लेट तैयार है। अब हम पाव को लेंगे। तो मैंने यहाँ रेगुलर पाव लिया है, मैंने पाव का एक पैकेट लिया है। अब हम इसे बीच में से काट कर दो भाग में डिवाइड कर लेंगे। तो इसे मैंने अच्छे से काट लिया है। अब हम इसके नीचे वाले हिस्से में पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। तो मैंने यहाँ चार बड़े चम्मच पिज़्ज़ा सॉस का यूज़ किया है। आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसे तैयार की हुई प्लेट में रख देंगे। अगर हम इसमें पहले ही स्टफिंग भर देंगे तो इसे उठाकर इस प्लेट में रखना मुश्किल होगा। इसके बाद इसमें मोज़रेला चीज़ डाल देंगे। आप इसे भी कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। मैं यहाँ मोज़रेला चीज़ को चारों तरफ से अच्छे से डाल दूँगी। अब हम इसके ऊपर तैयार की हुई स्टफिंग स्प्रेड कर देंगे। तो मैंने स्टफिंग को अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। लास्ट में हम इसके ऊपर वापस चीज़ डाल देंगे। आप यहाँ पर mozzarella cheese, cheese slice, cheese cube किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ मोज़रेला चीज़ का यूज़ किया है। तो इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ डलता है, इसलिए इसको cheesy pav कहते हैं। अब हम टेस्ट को बढ़ाने के लिए इसके ऊपर Oregano और Chilli flakes स्प्रिंकल कर देंगे। अब हम पाव के ऊपर की लेयर रख देंगे और थोड़ा सा दबा कर प्रेस कर देंगे, ठीक ऐसे ही। इसके बाद हम इसे ऊपर से बटर से ग्रीस कर देंगे।
तो मैंने इसे बटर से अच्छे से ग्रीस कर दिया है। पाव हमारा तैयार है। कढ़ाई को गैस पर रखें। दस मिनट हो चुके हैं। ढक्कन हटाया मैंने। अब हम इसमें सावधानी से ये प्लेट रख देंगे और इसे ढक कर 10 से 12 मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक करेंगे या फिर हम इसे तब तक कुक करेंगे जब तक चीज़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती। तो 12 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेंगे। अगर आपकी चीज़ मेल्ट हो चुकी है मतलब आपका cheesy pav रेडी है। तो चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। गैस ऑफ करके अब हम इस प्लेट को बाहर निकाल लेंगे। लास्ट में हम इसके ऊपर बटर लगाएंगे। अच्छे से इसे लगा लें। तो मैंने अच्छे से बटर को लगा दिया है। अब हम इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। टेस्ट को थोड़ा बढ़ाने के लिए इसके ऊपर Oregano को स्प्रिंकल कर देंगे। अब इसे चाकू से कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट बना है और नीचे से बहुत अच्छे से कुक हो गया है। तो बना है ना बहुत ही परफेक्ट। तो ये हमारा cheesy pav रेडी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को Like करें, चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।